Daily current news में अभी की खबर है, Anna Mani को समर्पित गूगल का डूडल। आज यानी 23 अगस्त को प्रसिद्ध भारतीय भौतिक विज्ञानी और मौसम विज्ञानी Anna Mani की 104वीं जयंती मनाई जा रही है। इस अवसर पर गूगल ने एक विशेष डूडल के जरिए इस भारतीय वैज्ञानिक को सम्मानित किया। Anna Mani को देश में महिला सशक्तिकरण का राष्ट्रीय प्रतीक माना जाता है। वह भारत की पहली महिला वैज्ञानिकों में से एक थी और उनके कार्यों ने भारत को सटीक मौसम की भविष्यवाणी करने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। Anna Modayil Mani का जन्म 23 अगस्त 1918 को केरल के पीरमाडे गांव में हुआ था। वह बचपन से ही बहुत मेधावी थी। उन्होंने 1940 में भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु में शोध के लिए छात्रवृत्ति प्राप्त की। उन्होंने नोबेल पुरस्कार विजेता सर सीवी रमन के तहत स्पेक्ट्रोस्कोपी का अध्ययन किया। 1945 में उन्होंने मौसम संबंधी उपकरणों में विशेषज्ञता हासिल करने के लिए लंदन के इंपीरियल कॉलेज में दाखिला लिया। 1948 में उन्होंने भारत मौसम विज्ञान विभाग यानी आईएमडी में काम करना शुरू किया। उनकी देखरेख में उत्पादन हेतु 100 से अधिक मौसम उपकरणों को सरल और मानकीकृत किया गया। मणि ने स्थायी ऊर्जा माप पर कई पत्र प्रकाशित किए। उन्होंने सौर और पवन ऊर्जा उपकरणों का निर्माण करने वाली एक कंपनी की स्थापना भी की। इन्होंने आईएमडी के उप महानिदेशक के रूप में कार्य किया तथा संयुक्त राष्ट्र विश्व मौसम विज्ञान संगठन में भी महत्वपूर्ण पदों पर कार्य किया। मौसम पूर्वानुमान माप उनका सबसे बड़ा योगदान रहा है। उन्नीस सौ सतासी में विज्ञान में उनके उल्लेखनीय योगदान के लिए उन्हें भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी यानी इंसा के आर रामनाथन पदक से सम्मानित किया गया। 16 अगस्त 2001 को तिरुवनंतपुरम में इनका निधन हो गया। वर्ष 2018 में उनकी सौवीं जयंती के अवसर पर विश्व मौसम विज्ञान संगठन द्वारा उनकी विरासत की मान्यता में उनका प्रोफाइल और साक्षात्कार प्रकाशित किया गया था। आईएमडी यानी भारत मौसम विज्ञान विभाग की बात करें तो इसकी स्थापना 1875 में की गई थी। ये देश की राष्ट्रीय मौसम विज्ञान सेवा और मौसम विज्ञान और संबद्ध विषयों से संबंधित सभी मामलों में प्रमुख सरकारी एजेंसी है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। प्रशासनिक और तकनीकी नियंत्रण की सुविधा के लिए इसके छह प्रादेशिक मौसम केंद्र हैं: मुंबई, चेन्नई, नई दिल्ली, कोलकाता, नागपुर और गुवाहाटी। मौसम विज्ञान का महानिदेशक विभाग का प्रमुख होता है, जबकि प्रादेशिक मौसम केंद्र एक उप महानिदेशक के अधीन होते हैं।